Hello friends, welcome to my channel Shraddha's Fashion Hub. आज मैं आपको कुर्ती में आ, नेक का डिज़ाइन बता रही हूँ। आप इसे फ्रंट नेक में भी बना सकते हैं और आप चाहें तो इसे बैक नेक में भी बना सकते हैं और लेटेस्ट डिज़ाइन है। तो आइए देखते हैं इसे हम कैसे बनाएंगे। यहाँ पे मैंने आ, ये बकरम ली हुई है, तो इसकी लंबाई चौड़ाई मैं आपको बताती हूँ। आ, इसे मैंने ऑन फोल्ड किया हुआ है। इस आ, टोटल ये नौ इंच है। इस तरह से ये नौ इंच है। इसे मैंने बीच में से इस तरह से साढ़े चार इंच पर फोल्ड कर लिया है और लंबाई है इसकी फोर्टीन इंच। तो चौड़ाई हो गई हमारी फोल्ड करने के बाद साढ़े चार और लंबाई है हमारी फोर्टीन इंच। तो गले की आपको ब्रॉडनेस कितनी रखनी है ये डिपेंड आपके ऊपर करता है कि आप उसे कितना चौड़ा रखना चाहते हैं। तो यहाँ पे मैं जो गले की ब्रॉडनेस दे रही हूँ वो लगभग ढाई इंच दे रही हूँ। टोटल हमारा ये फाइव इंचेस हो जाएगा। ये ढाई इंच की मैंने ब्रॉडनेस दे दी है और नीचे भी एक मार्क ढाई इंच का ले लेती हूँ इस तरीके से, ताकि एक स्ट्रेट लाइन बन सके इस तरीके से। और इस तरह से हम एक रूलर से इन लाइंस को मिला लेंगे। ये देखिए इस तरह से। इसके बाद ये जो पैटर्न है ये डबल कलर में बनेगा। आ, जो मेरी कुर्ती है, कुर्ती का जो मेन प्रिंट है वो ये है। तो इसके ऊपर मैं ये ऑरेंज कलर का फैब्रिक लगा के डिज़ाइन बनाऊंगी। तो ये डबल शेड का डिज़ाइन है। तो इसकी शुरुआत करने के लिए मैंने आपको बता ही दिया कि पहले हम इस तरह से नेक की ब्रॉडनेस लेंगे और ब्रॉडनेस लेने के बाद एक हम स्ट्रेट लाइन खींच लेंगे। उसके बाद आपको नेक की डेप्थ कितनी रखनी है ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप नेक की डेप्थ कितना रखना चाहते हैं। तो यहाँ पे आ, मैंने जो आ, नेक की डेप्थ रखनी है वो रखनी है लगभग, देखिए नेक की डेप्थ मैं पहले भी आपको अपने चैनल में दिखा चुकी हूँ। जो मैं डेप्थ लेती हूँ वो इस तरह से तिरछा लेती हूँ। तो इस तरह से आप इंची टेप को यहाँ पे रखिए। अगर आपको नेक तैयार साढ़े सात चाहिए तो आपको मार्किंग आठ पे करनी पड़ेगी, क्योंकि आधा इंच ऊपर शोल्डर की सिलाई में चला जाता है। तो मैं साढ़े सात के जो neck design, जो नेक का डेप्थ रख रही हूँ वो यहाँ पे मैं आठ इंच रखना चाहती हूँ। तो मैं यहाँ पे साढ़े आठ इंच पे निशान लगा रही हूँ। अगर आप आगे के लिए बना रहे हैं तो आप छोटा भी कर सकते हैं, सात इंच भी कर सकते हैं। मैं ये बैक में डिज़ाइन लगाऊंगी तो इसीलिए मैंने यहाँ पे साढ़े आठ पे एक मार्क दिया है और तैयार ये गला हमारा आठ इंच तैयार आ जाएगा। तो साढ़े आठ पे मार्क देने के बाद यहाँ से इस तरह से इसे हम स्ट्रेट कर लेंगे इस तरह से।
और यहाँ से ये जो कॉर्नर बना है यहाँ से गोलाई देने के लिए हम इस तरह से एक इंच का मार्क लेंगे इस तरीके से। ये देखिए, तो ये एक इंच का मार्क लेने से ये देखिए इस तरह से आप राउंड शेप आसानी से दे सकते हैं इस तरह से। और यहाँ से लगभग डेढ़ इंच डेढ़ इंच का मैं मार्क ले रही हूँ इस तरह से। तो इस वाले नेक को हम यहाँ लाएंगे और यहाँ लाने के बाद जो ये डेढ़ इंच वाला मार्क है इसकी सिधाई में हम ऐसे रखकर इस तरह से करके और यहाँ से इसे घुमा देंगे इस तरह से, और नीचे हमें इस तरह से घुमाते हुए इसे आप अपनी पसंद का भी शेप दे सकते हैं नीचे के पैटर्न में। मैं यहाँ पे आ, लीफ पैटर्न दे रही हूँ, आप चाहें तो मटका शेप दे सकते हैं, आप चाहें तो राउंड दे सकते हैं, आ, आपका जो आ, आपको जो डिज़ाइन समझ में आए आप वो शेप दे सकते हैं। मैंने यहाँ पे ये लीफ पैटर्न दिया है और ये पैटर्न देने के बाद आ, इस तरीके से इसके शेप को थोड़ा सा ठीक कर लें इस तरीके से। तो ये हमारा पैटर्न तैयार हो गया है। तो अब जो हमारा मेन लाइन है इससे हम सवा इंच आ, के आसपास एक मार्क ले लेंगे इस तरीके से। ये हमें हर जगह से लेना है। इससे ऐसा करने से जो हमें आउटर लाइन चाहिए वो बिल्कुल इक्वल आती है। और इस तरह से हम सवा सवा इंच पर मार्क ले लेंगे। ये देखिए, ये कंप्लीट हो गया। अब हम इन लाइंस को आराम से ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये पैटर्न हमारा पूरा बनके तैयार है। मैं इसे थोड़ा सा डार्क करके दिखाती हूँ। ये देखिए, मैंने मार्किंग चौक से इसे अब डार्क कर दिया है। हमेशा पेंसिल से ड्रॉ करिए ताकि, क्योंकि कभी आ, शेप कभी भी एक बार में ठीक नहीं आता है, तो पेंसिल से ड्रॉ करने में इजी रहता है। और बाद में आप जब आपका डिज़ायर्ड शेप आ जाए तो आप उसे इस तरह से चौक से डार्क कर लें। तो ये मैंने लीफ पैटर्न दे दिया है और ऊपर की तरफ ये मैंने राउंड पैटर्न दिया है। तो आइए अब मैं इसे कट करती हूँ।
पहले मैं जो अंदर वाली लाइन है मैं इसमें कटिंग कर रही हूँ, तो बहुत ध्यान से जो आपका ये जो बकरम है इसे बहुत टाइटली पकड़ना है कि ये अंदर से हिले ना, दोनों पोर्शन सेम आने चाहिए, कटिंग बिल्कुल सेम आनी चाहिए। और इस तरीके से हम अपनी डिज़ाइन पूरी कट कर लेंगे। और उसके बाद जो ये बाहर वाली लाइन थी इसे एक्स्ट्रा पोर्शन को हम कट करके अलग कर देंगे। ध्यान रहे कपड़े को जो हमारा बुकरम है इसे हमें अच्छे से पकड़ना है ताकि इवन कटिंग हो। और इस तरह से हमारी कटिंग कंप्लीट हो गई है। यहाँ पे हम बीच में एक मार्क दे लेते हैं ताकि हमें ध्यान रहे कि ये हमारा सेंटर है। और देखिए खोलने के बाद ये डिज़ाइन कुछ इस तरह से नज़र आएगा। ये हमारा पैटर्न नेक का तैयार है। अब जो हमारा ये पैटर्न बचा है इसमें से हम ये बीच का पोर्शन जो हमारा लीफ पैटर्न था नीचे का, हम इसे कट करके निकाल लेंगे कुछ इस तरह से। इसे वेस्ट नहीं जाने देंगे। और जो हमारा ये पैटर्न है, ये हमारा आ, जो लीफ पैटर्न है ये मैं कंट्रास्ट कलर में बनाऊंगी, तो ये पैटर्न मेरा उसमें काम आ जाएगा, ये वेस्ट नहीं जाएगा। तो इसे हम रख लेते हैं। और इसके अलावा ये देखिए, ये मेरे पास ये ऑरेंज कपड़ा है, तो ये इस कपड़े पर ये इस तरीके से लगाकर आ, मैं इसे आयरन कर लूँगी ताकि ये इस पर चिपक जाए। और उसके बाद इसे हम आ, फोल्ड करके सिलाई करेंगे, वो मैं आपको करके दिखाऊंगी। सबसे पहले मैं इस पर आयरन करूंगी। और जो हमारा ये वाला पैटर्न है नेक का, उसके लिए भी मैंने ये जो मेरे कुर्ती है उसी से बचा हुआ ये कपड़ा है, और इसे भी मैं मुझे इस तरह से रखकर, ये देखिए ये रॉन्ग साइड है, ये रॉन्ग साइड पर मैं अपना ये डिज़ाइन इस तरीके से रखूँगी। और इस तरह से रखने के बाद ये जो हमारी बकरम है ये मेरी स्टिक होने वाली है, जो कॉलर वाली बकरम आती है, जो एक तरफ से पेस्टिंग वाली बकरम होती है, ये वो बकरम है। इस पे मैं गरम आयरन, इसका जो ये वाला पोर्शन है, जो चिकना वाला पोर्शन होता है शाइनिंग वाला, वो आपको कपड़े की तरफ फेस करके रखना है। तो अब मैं इसे आयरन करके और इसके ऊपर चिपका लूँगी, तो ये इससे हमें स्टिच करना बहुत ईजी हो जाता है। तो मैं इसे आयरन करके दिखाती हूँ।
आ, ये मैंने नेक इसके ऊपर कपड़े के ऊपर चिपका दिया है, जो कपड़े का रॉन्ग साइड है, और ये मैंने इस पर इस तरह से पूरा स्टिक कर दिया है। और अब मैं इसके किनारों पर जो ये कपड़ा है ये इस तरह से फोल्ड करूँगी और चारों तरफ, ये मैं पहले भी वीडियो में अपने दिखा चुकी हूँ, इस तरह से हमें चारों तरफ से घुमाते हुए इस तरह से और नीचे से पूरा यहाँ से ये पूरा मोड़ते हुए यहाँ तक एंड तक पूरा इसे यहाँ से पलट के कवर करना है। और इसी तरह से ये मैंने ऑरेंज वाला पीस भी, इसे भी मैंने चिपका के तैयार कर लिया है, पर इसके एजेस अभी हमें मोड़ने नहीं हैं, वो मैं आपको दिखाऊंगी क्यों, आ, इसका मैं बाद में करके दिखाऊंगी। पहले हम मेन नेक तैयार करेंगे, फर्स्ट वाला पार्ट, तो इसका हम पहले किनारे मोड़ लेते हैं इस तरह से। यहाँ से स्टार्ट करेंगे और इस तरीके से मोड़ते हुए पूरा कवर कर लेंगे। ये मैंने चारों तरफ से तैयार कर लिया है इस तरह से मोड़कर। अब हमें इस तरीके से इसे मोड़ के इसका सेंटर लेना है, तो यहाँ पे हमें सेंटर नॉच देंगे इस तरीके से। तो ये सेंटर हमें मिल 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 चुका है। अब जो हमारी कुर्ती का पार्ट है वो ये हमारा कुर्ती का बैक पीस है और ये हमने इसका आ, सीधा पीस लिया हुआ है। फ्रंट, फ्रंट पीस ऊपर है, आ, जो हमारे बैक पीस का जो सीधा हिस्सा है वो ऊपर रखना है, और जो हमने ये कैनवस जिस कपड़े पे लगाई है उसका सीधा हिस्सा इस कपड़े की तरफ फेस करके रखना है इस तरीके से, ताकि कैनवस हमारे आ, हमारी तरफ को फेस करे। तो इस तरह से इसे सेट करना है। और सबसे पहले जो इस कुर्ती का जो जैसे हमने इस कैनवस का आ, मिड पॉइंट निकाला है, इसी तरह से इस कुर्ती को भी हमने फोल्ड करके इस तरीके से फोल्ड करके इसका मिड पीस निकाला। और मिड पोर्शन निकालने के बाद यहाँ से मैंने इन दोनों आ, आ, जो पॉइंट्स हैं इन्हें, ये देखिए दोनों नॉच को इस तरह से पिन लगा के अटैच कर लिया है। तो इस तरह से हमारा सेंटर जो है वो आउट नहीं होगा। और यहाँ से आ, मैंने कई पिन आ, इस कुर्ती का जो सेंटर है वो निकाल लिया था। ये देखिए ये सेंटर है, ये मैंने मार्क किया हुआ है। तो इससे इस जो ये हमारा पॉइंट है इस पॉइंट को इस मार्क से आ, मैं थोड़ा और डार्क करके दिखाती हूँ। ये देखिए ये जो मार्क है हमारा कुर्ते का सेंटर पॉइंट, इस मार्क से इस कुर्ती जो ये हमारा कैनवस का पॉइंट है इसे मैच करना है और इस तरीके से जगह जगह पिन लगा के इसे होल्ड करना है ताकि इधर उधर ये सरके ना सिलाई करते समय। और इसके अलावा मैंने ये जगह जगह पिन्स अटैच कर दी हैं, इसे इस कुर्ते के साथ अटैच कर दिया है ताकि ये आ, सिलाई करते समय इधर उधर ना हिले। तो अब हमें यहाँ इस पोर्शन से कैनवस से थोड़ा सा हटा के यहाँ पर इस तरह से ये सिलाई मारनी है। और ये सब चीज़ें मैं पहले अपनी वीडियो में बता चुकी हूँ, ये दोबारा बता रही हूँ कि कैसे आप इंटरफेस यूज़ करें। तो यहाँ पे इस तरह से हम इसको एक पॉइंट का गैप छोड़ के सिलाई चलाएंगे और पूरा नेक के अकॉर्डिंग जिस जिस जो भी आपने अपना शेप बनाया है उसके अकॉर्डिंग यहाँ से पूरी सिलाई चला लेंगे। ये हमने स्टिचिंग, ये देखिए बिल्कुल इंटरफेस के पास में इस तरीके से, ये देखिए इस तरह से मैंने स्टिच कर लिया है। अब ये नेक जो है हमारा कुर्ती के पोर्शन से अटैच हो चुका है। तो अब हम इसकी कटिंग करेंगे। मैंने एक्स्ट्रा कपड़ा सिलाई से लगभग वन फोर्थ इंच छोड़कर और बाकी का जो एक्स्ट्रा कपड़ा था वो पूरा कट करके निकाल दिया है। और जो ये कपड़ा बचा हुआ है हमारा, इसे हमें जगह जगह इस तरह से स्लिट डालने हैं, इस तरह से जगह जगह कट डालने हैं। और कट ऐसे डालिए कि आपकी जो सिलाई है वो कटे ना। ये देखिए इस तरीके से। और जो ये कॉर्नर है, ये वाला ये वाला कॉर्नर आप चाहें तो इस तरह से कट करके थोड़ा सा छोटा कर सकते हैं क्योंकि पलटने में दिक्कत होती है। और यहाँ पर भी इस तरह से एक नॉच डालेंगे, कट डाल देंगे। और इस तरह से हम पूरे गले पर गोलाई जहाँ है वहाँ आप थोड़ा पास पास डाल सकते हैं इस तरह से। और इस तरह से हम पूरे गले पर नॉच डाल देंगे। सब में नॉच डालने के बाद हम इस पट्टी को इस तरीके से पलट देंगे, कुर्ते के बैक साइड में कर देंगे और पूरी पट्टी इसी बहुत इजीली पलट जाएगी। ये देखिए अगर आपने कट्स डाल दिए हैं तो बहुत इजीली पलट जाएगी। और जहाँ पे ये कॉर्नर आ रहा है, जहाँ वो नोक आ रही है, उसको आप उंगली से निकालिए, अदरवाइज़ ज़्यादा पॉइंटेड हो रहा है तो आप अपने सीज़र की भी मदद ले सकते हैं। ये देखिए बहुत इजीली निकल आता है। और ये देखिए ये पूरी तरह से तैयार है। अब इस पे हम किनारी पर एक सिलाई चलाएंगे।
इस तरीके से यहाँ पर एज पे एक सिलाई चलाएंगे। आ, और ये ज़्यादा फिनिशिंग लाने के लिए आप एक काम कर सकते हैं, आप इस तरीके से पिंस लीजिए और आ, यहाँ पर इस तरह से पिन अटैच करते जाइए, तो इससे आपका नेक इधर उधर नहीं होगा। ये देखिए इस तरीके से थोड़ा सा खींच के कपड़े को इधर रखिए और इस तरीके से हम इसे पूरे नेक पर पिन लगा लेंगे। फिर हमें ये सिलाई करने की ज़रूरत नहीं है, वो हम लास्ट में भी कर सकते हैं जब हम बीच वाला यहाँ पे पैटर्न ऐड करेंगे। तो आप इस तरह से पूरे नेक पर पट्टी को थोड़ा सा खींच के, आप चाहें तो आयरन भी कर सकते हैं, आ, पर यहाँ पर मेरा कपड़ा बिल्कुल ठीक है, मुझे आयरन की ज़रूरत है नहीं इस समय। और यहाँ पे मैं इसी तरह से सारे में पिन अटैच कर दूँगी। ये देखिए मैंने ये सब में पिन अटैच करके इस तरह से बिल्कुल क्लीन इसको फोल्ड कर लिया है और आ, बहुत अच्छी सी फिनिशिंग आई है। आप पास से देखिए, कहीं कोई भी सिलवट नहीं है, बहुत अच्छे से फिनिशिंग आती है। और ये नेक बनाने का सबसे इजी तरीका है जो मैंने आपको दिखाया। अब इसके बाद जो हमारा ये ऑरेंज वाला पोर्शन था, जो हमने ये लीफ पैटर्न कट काट करके रखा था, आ, इसके लिए हम ये कुर्ती से मैचिंग का ये हमने कपड़ा लिया है। हमें इस पर ये पाइपिंग देनी है ऊपर वाले पोर्शन पर। जो लीफ पोर्शन नीचे रहेगा पॉइंट पे आएगा, तो जो ऊपर वाला पोर्शन है वो नेक पे आएगा हमारे। तो यहाँ पे हमने ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही कट करके रखा था। आ, ये बुकरम जो है ये देखिए यहाँ से ये कट करना चाहिए था, हमने इतना एक्स्ट्रा रखा है। तो वो इसलिए रखा है क्योंकि इसमें हमें यहाँ पर पाइपिंग देनी है इस कपड़े की। तो इसके लिए हमें अपने कपड़े को आ, ये हमें सीधा रखा और जो हमारा ये कुर्ती का कपड़ा है इसे हम उल्टा साइड अपनी तरफ रखेंगे इस तरीके से, और यहाँ पर इस तरीके से सिलाई देंगे। मैं आपको करके दिखाती हूँ। ये देखिए किनारे पे हमने ये सिलाई चला दी है और अब हम इस कपड़े को ऐसे करके इस पर पलट देंगे। तो ये जो हमारा लीफ पैटर्न है ये आ, आ, जो ऑरेंज कलर था ये ऊपर आ जाएगा और इस तरीके से इसे फोल्ड करके इस तरह से ये बारीक पाइपिंग निकाल लेंगे और इस पाइपिंग पे हम इस तरह से यहाँ सिलाई चलाएंगे। ये देखिए ये मैंने बारीक पाइपिंग मोड़ ली है और इस तरीके से इस पे मैंने ये सिलाई चला दी। तो अब ये पाइपिंग हमारी बिल्कुल साफ पाइपिंग आ गई है। तो ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है ऑरेंज वाला, इस पर हमें आप सिलाई चलानी है। ये ब्लू और ऑरेंज कपड़े को आपस में अटैच करना है। तो बिल्कुल किनारे पर हम इस तरीके से एक सिलाई चलाएंगे। ध्यान रहे ये बिल्कुल किनारे पे होनी चाहिए इस तरीके से, क्योंकि जब हम उसमें अटैच करेंगे तो ये सिलाई दिखाई नहीं देनी चाहिए।
ये देखिए ये कंप्लीट हो गई। तो आइए अब एक्स्ट्रा कपड़ा कटिंग करके हम इसे मेन नेक पे अटैच करके दिखाएंगे। ये देखिए ये एक्स्ट्रा कपड़ा मैंने काट के निकाल दिया है। अब हमारे पास आ, ये जो पीस है इसमें मैंने ब्लू पीस जो था वो पीछे की तरफ किया है, ऑरेंज हमें फ्रंट में दिखाना है सामने की तरफ। तो जो हमारा ये नेक तैयार था, तो जहाँ से हमने ये लीफ पैटर्न की कटिंग की थी वहाँ से अरेंज करके, ये देखिए ये कॉर्नर है, यहाँ से मैंने इस आ, इसे इस पाइपिंग के साथ मिलाते हुए अटैच किया है। और इस तरीके से ये देखिए ये जो हमारा इसका मिड पॉइंट है, इस मिड पॉइंट को ये देखिए, ये देखिए मैंने लीफ पैटर्न का जो ये मिड पॉइंट निकाल रखा है, इसे इसके एज से मिलाते हुए इस तरह से पिन अप कर दें और इसी तरह से यहाँ एक दो जगह पिन और लगा लें और इधर से भी ये नेक को सेट करके और इस तरीके से इसके एज को जैसे हमने यहाँ मिलाया है इसी तरीके से इस एज को हम यहाँ मिलाएंगे और यहाँ पर एक पिन लगा देंगे। उसके बाद हम पिन अप कर देंगे तो ये नेक इधर उधर नहीं होगा। उसके बाद हमें यहाँ से स्टार्टिंग से इस तरह से सिलाई लेते हुए लाना है। यहाँ लाने के बाद थोड़ा सा सिलाई को हम पक्का करेंगे, मीन्स रिवर्स में लेंगे और वापस लाके फिर ऐसे गोलाई में सिलाते सिलते हुए और पूरा यहाँ आके फिर से एक बार पक्का करेंगे और पक्का करने के बाद फिर यहाँ से हम पूरा नेक को फिनिश करेंगे। तो आइए अब हम इसकी सिलाई करके इस नेक को फिनिश करते हैं। देखिए बिल्कुल किनारी पर जो नेक का बिल्कुल किनारा है, फुट को उस पर रखिए और बिल्कुल किनारे किनारे पर हमें इस तरह से ये सिलाई चलानी है। ये देखिए, और बिल्कुल सफाई के साथ धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा करिए। ये देखिए अब ये हमारा कॉर्नर आ गया है। यहाँ थोड़ा ध्यान रखना है क्योंकि इसे अटैच करना है। यहाँ आकर ये देखिए इतना करने के बाद मैं इसे वापस लूँगी, इस तरीके से रिवर्स करेंगे और वापस लाएंगे, वापस एक बार रिवर्स करेंगे और फिर से लाकर और अब हम इसे आगे बढ़ा देंगे। ये पिंस अब हटा देंगे, जिसकी ज़रूरत ना हो वो हटाते जाइए। और इसी तरह से अब हम इस नेक को पूरा कंप्लीट कर लेंगे।
देखिए ये बिल्कुल तैयार हो चुका है। ये मैंने स्टिच दे दिया है बिल्कुल किनारे किनारे पर, और यहाँ पर मैंने कई बार इसे इस तरह से पक्का कर दिया है और इससे अब ये अच्छे से अटैच हो गया है। तो ये नेक बिल्कुल कंप्लीट है। और ये मेरे पास ये छोटे छोटे बीड्स थे, ये मेरे गोल्डन कलर के बीड्स हैं, तो ये मैं सेंटर में इस तरह से यहाँ पर सारे लगा दूँगी। और ये देखिए फिनिश लुक इसका ये आएगा। और देखिए कितना सफाई के साथ बहुत ही अच्छे से तैयार हुआ है नेक। तो दोस्तों ये था ए, मेरी वीडियो कि आप कैसे घर पर ही डिज़ाइनर नेक तैयार करें। तो आगे भी मैं आपको इसी तरह नए नए आइडियाज़ देती रहूँगी। और अगर आपको इस डिज़ाइन से संबंधित कोई भी क्वेश्चन करना हो, कोई चीज़ समझ ना आई हो, तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं ज़रूर उसका रिप्लाई दूंगी। और बाकी की सिलाई मैं पिछली वीडियो में बता चुकी हूँ कैसे कुर्ती स्टिच करते हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, तो आप उसे देखकर बाकी की सिलाई कंप्लीट कर सकते हैं। तो दोस्तों बहुत जल्द मैं फिर से एक नई वीडियो के साथ आपके सामने आऊँगी और शेयर ज़रूर करूँगी। तो तब तक के लिए बाय बाय।